सभी को मेरा नमस्कार। साथियों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Parveen Dhundwa में। साथियों, आज हम बिल्कुल नया टॉपिक लेकर आए हैं फैमिली आईडी से संबंधित, जो कैंप पूरे हरियाणा में लगाए गए हैं। हमारे बीएलओ साथी भी उसमें इन्वॉल्व किए गए हैं और फैमिली आईडी में सुधार किया जा रहा है कैंपों के माध्यम से। तो इस वीडियो में साथियों पूरी ट्रेनिंग देने वाले हैं किस प्रकार से यह काम आप कर सकते हैं, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चलिए साथियों शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपने गूगल में टाइप करना है फैमिली आईडी। जब आप फैमिली आईडी टाइप करेंगे तो इस प्रकार से आपको इंटरफेस होता है। पहले ही साइट है साथियों मेरा परिवार dot Haryana dot G O V dot in, जहाँ पर मैं क्लिक पर कर पा रहा हूँ। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से आपको इंटरफेस होता है। आपको यहाँ पर थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं साथियों, क्लिक कर देना है। उसके बाद आप नीचे की तरफ आएंगे तो लॉगिन का ऑप्शन आपको दिखाई देता है साथियों, हल्का से इसे आप ऊपर कर दीजिए। उसके बाद आपको तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं, ऑफिशियली लॉगिन, मोबाइल लॉगिन, उसके बाद कैंप लॉगिन। यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो आपका मोबाइल नंबर आपको यहाँ फिल कर देना है, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है वो आप यहाँ पर फिल कर दें। उसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक कर दें साथियों। इस प्रकार से आपका जो मोबाइल नंबर है एक ओटीपी चला जाता है। जो ओटीपी आपके मोबाइल नंबर पर आया हुआ है चार डिजिट का, वो यहाँ पर आपको फिल कर देना है। हमने ओटीपी फिल कर दिया। उसके बाद वेरीफाई ओटीपी पर आपको क्लिक कर देना है। जब साथियों आप वेरीफाई कर देते हैं ओटीपी को तो इस प्रकार से आपको इंटरफेस होता है। तो आपको बिल्कुल कोने में जहां पर हम क्लिक कर पा रहे हैं, आपको यहां पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है कैंप नेविगेशन, यहाँ पर आप क्लिक कर दें तो आपके सामने इस प्रकार से ऑप्शन शो हो जाते हैं। जूम करके एक बार हम आपको दिखा देते हैं साथियों। यह ऑप्शन आए हैं जिनकी अपडेशन आपको करनी होती है, जैसे है unmapped families, updated oblique not signed families, correction module, DOB updation, दिव्यांग डाटा, मर्ज फैमिली, स्प्लिट फैमिली, इस प्रकार से। और लास्ट ऑप्शन है साथियों रॉन्गली मैप्ड फैमिली। तो इन सभी ऑप्शनों से आप इस कैंप में अपडेशन कर सकते हैं। एक एक करके हम सभी की जानकारी देंगे साथियों। तो पहला ही ऑप्शन है अनमैप्ड फैमिली। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो आपके सामने एंट्री आ जाती है। जैसे कि हमने अपने पोर्टल से सभी एंट्रीज मैप्ड कर दी गई है, तो यहाँ पर कोई भी एंट्री शो नहीं कर रहा है।
उसके बाद साथियों तो सेकंड ऑप्शन है updated oblique not signed families, यहाँ पर आप क्लिक करते हैं तो इस प्रकार से आपके सामने बहुत सारी फैमिली आईडीज ओपन हो जाती है। तो ये वो फैमिली आईडी है साथियों जिनका अभी तक फाइनल सबमिशन नहीं हुआ है, जैसे कि अपडेट नहीं हुई है, तो आपको किस प्रकार से यह अपडेट करनी है। जैसे ही आप एक्शन का ऑप्शन आपको मिल रहा है, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो तीन टाइप से आपको यहाँ पर ऑप्शन दिखाई देंगे। अपलोड साइन डॉक्यूमेंट, यदि किसी का डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं हुआ, साइन किया हुआ, तो आपको यह ऑप्शन पहला सेलेक्ट कर लेना है। यदि उसके अलावा सेकंड ऑप्शन है अपडेट एड्रेस, यदि किसी का एड्रेस अपडेट नहीं है तो वो भी फैमिली आईडी इसी ऑप्शन में आती है। उसके बाद जो तीसरा ऑप्शन है साथियों नॉन ट्रेसेबल, तो यह ऑप्शन उन फैमिलीज में आता है जो अभी तक बिल्कुल भी ट्रेस नहीं कर पाए हैं। तो यह ऑप्शन आपको अच्छे से ध्यान करके ही चूज करना है। जैसे हम पहला ऑप्शन एक बार क्लिक करके बता देते हैं। जैसे ही आप साइन डॉक्यूमेंट पर क्लिक करते हैं साथियों तो इस प्रकार से फैमिली आईडीज आपको ओपन हो जाती है। उसके बाद नीचे की तरफ आपको जूम करके दिखा रहे हैं साथियों, यहाँ यह ऑप्शन आपको दिखाई देता है डॉक्यूमेंट अपलोडेड। यहाँ पर आपको फैमिली आईडीज़ का प्रिंट निकाल के उसके ऊपर फैमिली आईडी का जो मुखिया है, हेड है, उसके साइन करवाने के बाद यहाँ पर आपको अपलोड कर देना है साथियों। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप डॉक्यूमेंट अटैच कर दें, उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यह ऑप्शन कंप्लीट कर देते हैं तो फैमिली आईडी का डाटा वो अपडेट हो जाता है। उसके बाद जो तीसरा ऑप्शन आ जाता है करेक्शन मॉड्यूल, यह ऑप्शन पहले की तरह काम कर रहा है साथियों। जैसे हम पहले फैमिली आईडीज में कुछ भी करेक्शन करते थे तो उसी तरह आपको यहाँ पर जिस भी फैमिली आईडी को आपने करेक्ट करना है उस एंट्री को यहाँ पर फिल, उस फैमिली आईडी का जो नंबर है यहाँ पर फिल कर देना। उसके बाद आपको गेट फैमिली पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक कर देते हैं तो पूरी फैमिली आईडी आपके सामने ओपन हो जाती है। उसके बाद आप नीचे की तरफ देख पा रहे हैं साथियों मेंबर नेम, यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं तो परिवार के सभी मेंबर का नाम यहाँ पर शो हो जाता है। जिस भी मेंबर की आप करेक्शन करना चाहते हैं, जैसे कि मैं पहले ही ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद फील्ड्स का ऑप्शन आ जाता है साथियों। ये सभी प्रकार की आप एंट्री आप देख पा रहे हैं, जैसे कि डीओबी है, caste category, bank account, IFSC, इस प्रकार से कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करके जो भी करेक्शन करना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर लें। जैसे कि हम एड्रेस सेलेक्ट करते हैं, एड्रेस का ऑप्शन है जो ओपन हो जाता है। उसके बाद आप अच्छे से एड्रेस दोबारा फीड कर दें और नीचे की तरफ आपको प्रोसीड बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप क्लिक करके दोबारा से जो फैमिली आईडी में करेक्शन है वो कर सकते हैं। यह ऑप्शन पहले की तरह काम कर रहा है साथियों कैंप में भी। उसके बाद तीसरा चौथा ऑप्शन आ जाता है साथियों डीओबी करेक्शन, डीओबी अपडेशन। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने फैमिली आईडी आ जाती हैं, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। उसके बाद आपको में वेरीफाई का बटन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं तो फैमिली आईडी जो ओपन हो जाती है। उसके बाद आपको जिस भी सदस्य की डीओबी वेरिफिकेशन करनी है तो वह ऑप्शन आप यहाँ से आप कर सकते हैं। जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं साथियों, डीओबी वेरीफाई, यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं तो दो ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं, मार्क एज डेड या वेरीफाई डीओबी। यदि जिस भी फैमिली आईडीज़ का मेंबर की वेरिफिकेशन यहाँ आई हुई है, यदि उसकी मृत्यु हो गई है तो आप यह ऑप्शन सेलेक्ट करके उसे सबमिट कर दें। उसके अलावा यदि आपको डीओबी वेरीफाई करनी है तो इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद ऑप्शन ओपन हो जाते हैं बहुत सारे। तो पहला ऑप्शन है साथियों डॉक्यूमेंट प्रूफ, यहाँ पर आपको डॉक्यूमेंट का प्रूफ अटैच कर देना है जिसके हिसाब से आप family ID update, family ID में डीओबी अपडेट करना चाहते हैं। चार ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है बर्थ सर्टिफिकेट, उसके बाद स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट, तीसरा ऑप्शन है साथियों सर्टिफिकेट मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, उसके अलावा जो लास्ट ऑप्शन है वोटर कार्ड इशूड बिफोर 2017, यानी जो वोटर कार्ड के हिसाब से भी आप उम्र अपडेट कर सकते हैं, लेकिन आपका जो वोटर आईडी कार्ड है वो दो दो हज़ार सत्रह से पुराना होना चाहिए। तो इस प्रकार से एक डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पर अटैच करना है। उदाहरण के तौर पर हम बर्थ सर्टिफिकेट लगा सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद डीओबी डॉक्यूमेंट्स, यहाँ डीओबी डॉक्यूमेंट्स यानी यहाँ पर आपको जो डॉक्यूमेंट में एज है वो एज फिल कर देनी है जो आप करेक्ट करवाना चाहते हैं। उसके बाद डॉक्यूमेंट नंबर, यानी जैसे कि डॉक्यूमेंट का नंबर होता है साथियों, जैसे टेंथ की डीएमसी होती है उसका भी नंबर होता है, उसके अलावा वोटर कार्ड का भी नंबर होता है जैसे कि एचआर या एक्सएलएन, इस प्रकार से वो नंबर आपको फिल कर देना है। उसके बाद किस डेट को यह डॉक्यूमेंट आपका इशू हुआ है वो डेट आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। उसके बाद उस डॉक्यूमेंट की जो पीडीएफ आपको यहाँ पर अपलोड कर देनी है, अपलोड सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट। जैसे ही आप डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं उसके बाद आपको सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है और जो आपकी फैमिली आईडी में डीओबी है वो अपडेट हो जाती है। नेक्स्ट ऑप्शन है साथियों दिव्यांग डाटा, यहाँ पर आप दिव्यांग डाटा पर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद इस प्रकार से आपके सामने कुछ एंट्री शो हो जाती हैं, जैसे कि मेरा जो पोर्टल है उस पर केवल दो ही एंट्री दिखाई दे रही है। उसके बाद आपको कोने में एक्शन लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, ऑप्शन दिखाई दे रहा है साथियों। यहाँ से आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो तीन ऑप्शन आपके सामने आ जाते हैं। अपलोड दिव्यांग सर्टिफिकेट, यानी कोई भी यदि दिव्यांग है तो उसका एक सर्टिफिकेट होता है साथियों, इशू किया होता है, वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके अलावा दूसरा ऑप्शन है साथियों नोट दिव्यांग, यानी यह दिव्यांग नहीं है तो आप सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि इस व्यक्ति की मृत्यु हो गई है तो आप डेड सेलेक्ट कर सकते हैं इस प्रकार से। उसके अलावा यदि दिव्यांग का जो सर्टिफिकेट है वो है तो पहला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर लें। उसके बाद आपको दिव्यांग कैटेगरी यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। बहुत सारी कैटेगरी है साथियों, को मोटर ब्लाइंडनेस इस प्रकार से। तो जो भी कैटेगरी है, जैसे कि उदाहरण के तौर पर हम पहला ही ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं। उसके बाद डिसेबिलिटी टाइप टेम्परेरी है परमानेंट है, वो ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। कितने परसेंट दिव्यांग है वो परसेंटेज आपको यहाँ पर फिल कर देनी है। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट आप वो यहाँ पर आपको फिल कर देना साथियों। लास्ट ऑप्शन है साथियों सर्टिफिकेट नंबर, यहाँ पर आपको सर्टिफिकेट का नंबर फिल कर देना है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ ऑप्शन दिखाई दे रहा है प्रोसीड, इस बटन पर आपको क्लिक करके यह अपडेट कर देना है। उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है मर्ज फैमिली। कुछ फैमिलियाँ साथियों आपको मर्ज करनी होती है, जैसे कि अलग अलग हो जाती है, तो आप यहाँ पर फैमिली आईडी का जो नंबर है वो फिल करके जैसे ही आप सर्च करेंगे तो फैमिली आईडी ओपन हो जाते हैं। उसके बाद आप सर्च कर सकते हैं, लेकिन आपकी फैमिली आईडीज में 20 मेंबर होने चाहिए, उसके बाद ही आप फैमिली आईडी मर्ज कर सकते हैं। उसके अलावा लास्ट ऑप्शन रह जाता है स्प्लिट फैमिली, यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं तो उसी प्रकार से जैसे हमने मर्ज वाली फैमिली में किया है, यहाँ पर आपको फैमिली आईडीज़ का नंबर डालना है, उसके बाद सर्च कर देना है और आपकी जो फैमिली आईडीज़ में 20 मेंबर होने चाहिए इस ऑप्शन के लिए भी। उसके बाद साथियों लास्ट ऑप्शन रह जाता है रॉन्गली मैप्ड फैमिली, यहाँ पर आप क्लिक कर देते हैं तो कुछ फैमिली आईडीज ऐसी होती हैं जो किसी दूसरे वार्ड में चली जाती है। यदि आप वार्ड में या बूथ में अपने में लेना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर वो फैमिली आईडी फिल कर देनी है। उसके बाद आपको सर्च ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, उस फैमिली आईडीज को आप अपने पोर्टल पर ला सकते हैं। तो यही जानकारी आपको देनी थी। फैमिली आईडी का इशू काफ़ी सारा चला हुआ साथियों, और कैंप भी लगाए गए हैं गवर्नमेंट की तरफ से, और हमारे बीएलओ साथी बैठे हैं। उसके अलावा जो सीएससी सेंटर के ऑपरेटर हैं वो भी बैठे हुए हैं, और इस प्रकार से यह आप प्रोसेस कर सकते हैं। फैमिली आईडीज़ के जो जो अपडेशन है वो इस प्रोसेस से आप कर सकते हैं। तो यही जानकारी आपको देनी थी कि कमेंट में ज़रूर बताएं। धन्यवाद, वीडियो देखने के लिए आपका दिन शुभ हो।